गर्मियों की चुट्टियों में घूमने का प्लान बनाया है लेकिन अब तक रिजर्वेशन नहीं कराया है तो फिर आप शायद ही चुट्टियों पर जा पाएं आप गर्मियों के मौसम में चुट्टियों पर कहा जाने की सोच रहे हैं वैसे आप जितने पैसों में गुआ या केरल जाते हैं लगभग उतने ही पैसों में थाइलेंड या मौरिशियस जैसी जगह का ट्रिप लगा सकते हैं निशान्त जैन बता रहे हैं कि इस बार गर्वियों में आपके लिए किस तरह के ओफर्स होंगी लोकल डेस्टिनेशन्स में अगर आप दिली से गोवा या फिर केरल अजाने की सोच रहे हैं तो एक बार फिर सोच लें क्योंकि इससे कम पैसो में आप थाइलेन ये सिंगपूर का एर ट्रेवल कर सकते हैं जहां थाइलेन का रिटर्न टिकेट आपको पढ़ेगा करीब 10-11,000 रुपे वहीं गोवा के रिटर्न टिकेट के लिए आपको खर्षने होंगे कम से कम 12,000 रुपे वैसे इस समय एर ट्रेवल थोड़ा समयंगा है लेकिन टूरेन ट्रेवल ओपरेटर्स को उमीद है कि आगे चलकर रेट कुछ कम होंगे साथी ट्रेवलर्स के लिए एलाइन की तरफ से बढ़िया ओफर्स भी आएंगे जो सप्लाई है वो काफी भढ़ गई है, कॉम्पिटिशन भढ़ गया है तो फेर्स इस गर्मियों की छुटियों में और नहीं भढ़ेंगे हाला कि आज कल कमपेर टू लास्ट येर फेर्स में कोई 10% के क्रीब इंक्रीज है पिछले साल के मकाबले में वितेशी जगाओं में लंदन, पैरिस, औस्टेलिया और थाइलेंड सिंगापोर जैसी ट्रेडिशनल डेस्टिनेशन के साथ एजिप्ट और टर्की भी काफी होट चल रहे हैं एजिप्ट ये तर्की जैसी जगाओं के लिए आने जाने का एर ट्रेवल का खर्चा पड़ेगा करीब 25-30,000 रुपे जबकि इरोब जाने के लिए आपको खर्चने होंगे 30-40,000 रुपे वैसे आप अपने ट्रेव जितना जल्दी बना ले उतना अच्छा ताकि एरलाइन्स के इन्वेंटरी आफर्स ले सकें यानि पहले बुकिंग कराने पर शायद आपको कम पैसे देने पड़ें दिपक वाजपई के साथ निशान चैन दिल्ली